देखिए, अगर कम पैसा इन्वेस्ट करके आपको एक अच्छा बिज़नेस करना है, बेहतर बिज़नेस करना है, तो मेरे हिसाब से जूस कॉर्नर से बेहतर या फिर juice shop से बेहतर और कोई बिज़नेस हो ही नहीं सकता, क्योंकि जिस रफ्तार से लोग आज के टाइम में अपने हेल्थ को लेकर जागरूक हो रहे हैं, उसी रफ्तार से ये जूस का और फ्रूट्स का बिज़नेस लगातार बढ़ता जा रहा है। पर फिलहाल आज की इस वीडियो में आप जूस के बिज़नेस को स्टार्ट करने की ए टू जेड डिटेल्स जानने वाले हो, कितने रुपये इन्वेस्ट होंगे, क्या-क्या चीज़ें आपको ख़रीदनी पड़ेंगी, कहाँ पर आप स्टार्ट कर सकते हो, इसमें कितनी अर्निंग हो सकती है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में पता चलने वाली हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हेलो एंड welcome friends, मेरा नाम है Anoop Singh और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। इसी तरीके से हाई क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप किसी भी लेटेस्ट वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। So let's get started. इस वीडियो में हम सिर्फ चार पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं और वो चार के चार पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं अगर आप एक जूस स्टॉल या फिर juice shop स्टार्ट करने वाले हैं। अगर उन पॉइंट्स में से आपने एक भी पॉइंट्स को मिस कर दिया तो I think आपको आगे चलकर प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो एक भी पॉइंट मिस मत करिएगा क्योंकि वो सारे पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। पॉइंट नंबर वन होता है कि आपको कौन सा लोकेशन चाहिए होगा, क्योंकि किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने में सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि उसका लोकेशन कहाँ है, वो चलेगा या फिर नहीं चलेगा। तो अगर हम इसकी लोकेशन की बात करें तो अगर आप किसी हॉस्पिटल के नियर बाई खोलते हो, अगर कोई बड़ा हॉस्पिटल है, अच्छा हॉस्पिटल है, अच्छे खासे मरीज वहाँ आते हैं, तो उसके आसपास अगर आप इसे स्टार्ट करते हो तो आपकी जो अपॉर्चुनिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि आज के टाइम में लोग फिटनेस को लेकर बहुत ज़्यादा जागरूक हो रहे हैं, तो इस हिसाब से अगर आप फिटनेस को देखकर कहीं स्टार्ट करते हो तो अगर आप किसी जिम के बाहर, ऐसे जिम के बाहर जहां पर अच्छे खासे लोग हर रोज़ आते जाते हो, तो वहां पर आपके कस्टमर जो है बंध जाएंगे कि बीस तीस कस्टमर सुबह के और बीस तीस कस्टमर शाम के आपके रेगुलर रहेंगे। उससे ज़्यादा लोग आते हैं तो उससे ज़्यादा रोल लोग भी रेगुलर हो जाएंगे आपके, अगर आप किसी जिम के नियर बाई स्टार्ट करते हो। इसके अलावा अगर आप स्टार्ट कर सकते हो तो किसी भरे मार्केट में स्टार्ट कर सकते हो जहाँ पर महिलाएं और जो बच्चे हैं, जो पुरुष हैं, वो अधिकतर लोग निकलते रहते हैं। Now point number two, अब यहाँ पर पॉइंट नंबर टू की बात करें तो आपको कम से कम दो बंदों की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि एक बंदा अगर वहाँ दूसरी जगह पर काम कर रहा है तो एक बंदा दूसरे को जूस दे रहा है या फिर उससे पैसे ले रहा है, वो काउंटर देखेगा। तो कम से कम इस काम को स्टार्ट करने के लिए आपको दो बंदे की ज़रूरत पड़ने वाली है। अगर आप खुद स्टार्ट करते हो तो आप एक बंदा रख सकते हो, या फिर अगर आप वहाँ नहीं करना चाहते हो, अपने सिर्फ पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो, तो मेरे हिसाब से आपको दो बंदे रख लेने चाहिए, क्योंकि बिना दो बंदों के आपका काम नहीं हो पाने वाला है। हो सकता है कि यहाँ पर आपकी अगर बिक्री ज़्यादा बढ़ जाती है तो आपको दो बंदों से अधिक को ही रखना पड़ेगा। नाउ अब हम बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की। अगर आप एक जूस स्टॉल या juice shop खोल रहे हो तो यहाँ पर आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। पहला तो आपको एक बड़ा सा छन्ने की ज़रूरत पड़ेगी जिससे आपका जूस छनेगा। उसके अलावा अगर हम बात करें तो कम से कम दो स्टील के ब्रांडेड मजबूत जूसर मशीन होने चाहिए कि बाई चांस एक अगर गड़बड़ भी हो जाता है तो आपका काम ना रुके जब तक वो बन के आता है, तो दो आप रख सकते हो। यहाँ पर अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी की सुविधा है तो आप बिजली वाली मशीन भी खरीद सकते हो, पर इसके अलावा आपको एक रेफ्रिजरेटर तो लेना पड़ेगा, क्योंकि फ्रिज नहीं होगा तो आप बर्फ़ रखना होगा आपको। इसके अलावा जो फ्रूट्स होंगे वो सूख जाया करेंगे, इसलिए आपको फ्रूट्स को भी ताज़े रखने के लिए एक अच्छे रेफ्रिजरेटर की ज़रूरत तो पड़ने वाली है। इसके अलावा आपको कुछ कटोरे चाहिए होंगे और कुछ कांच के ग्लास चाहिए होंगे। आप चाहे तो स्टील के ग्लासेस भी रख सकते हैं या फिर प्लास्टिक के भी रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से सेल करेंगे। बाकी अगर कोई जूस पैक कराता है तो उसके लिए आपको कुछ पॉलीथीन्स भी चाहिए होंगी और आपका जो स्टॉल होगा वो आपको कहाँ खोलना है, कैसे खोलना है, वो आपको समझना होगा। नाउ अब हम बात करते हैं पॉइंट नंबर फोर और लास्ट पॉइंट की कि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट कितना होने वाला है और आप इसमें अर्निंग कितनी कर सकते हैं। तो देखिए, अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो वो डिपेंड करता है आपने कैसी जगह पर शॉप लिया है। मान लेते हैं आपने किसी जगह पर किराए पर शॉप लिया है तो उसका किराया साइड कर देते हैं, बाकी आपका जो बंदे आपने दो रखे होंगे उसका और इसके अलावा जो आपकी मशीन का कॉस्ट होगा, जो फ्रिज का कॉस्ट होगा, इन सारी चीज़ों का कॉस्ट निकाल के लगभग लगभग आपका तीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में इन्वेस्टमेंट आ जाएगा और इतने में आप इससे बहुत अच्छी तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। साथ ही अगर इसमें हम अर्निंग की बात करें तो आप एक ग्लास पर अप्रॉक्स दस रुपये तक बचा सकते हैं, क्योंकि मान लिया एक गिलास पर आपके दस रुपये इन्वेस्ट हुए हैं एक गिलास जूस बनाने पर, उसे आप सेल करेंगे तो वो कम से कम बीस का पच्चीस को बिकेगा। फिर भी एक गिलास पर मान लेते हैं आपने दस रुपये अर्न किए हैं तो आप दिन में अगर सौ गिलास बेचते हैं तो आपके थाउजेंड हो जाते हैं। तो वो डिपेंड करता है कि आपका एरिया कैसा है और आप कितने ग्लास सेल कर पा रहे हैं। इन चार पॉइंट्स को फॉलो करके आप एक अच्छा juice shop स्टार्ट कर सकते हैं। ओके गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना आप इंस्टाग्राम पर जाकर सर्च भी कर सकते हैं Anoop Singh underscore A S K. Video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।